इंदौर में सालों पुरानी परंपरा को निभाते हुए शनिवार को शहरवासी रंगपंचमी पर रंगों से सरबोर हुए सुबा दस बजने के साथ ही आसपास विभिन हिस्तों से लोगों का हुजूम शहर की रिदय स्थली राजवाड़ा पर उमडने लगा था रंगपंचमी की गेर में शामिल होने के लिए मुखे मंत्री डॉक्टर मोहन यादव भी अहां पहुचे मुखे मंत्री ने इंदौर रासियों के साथ जम कर होली खेली उन्होंने कहा कि रंगपंचमी के शोव अपसर पर आज इंदौर के एतिहासिक और गुरफशाली गेर में सहभागिता की उल्लास उत्साह और उर्जा से भरा ये उत्साव समस्त प्रदेश और देशवासियों के जीवन में खुशियों के नए रंग बिखे रे सबके जीवन में असीम आनंद हो यही शुभेच्चा है मेरी अपनी ओर से समस्त प्रदेश वासियों को रंगपंचमी की बद्धाए इंदौर की अपनी बहुत पुरानी परंपरा है पिचोतर साल से जादा वर्स हो गया है आज मैं इस गयर में खुद सामिल हो रहा हूं मुझे इस बात की प्रसंदता है वर्सो पुरानी एक परंपरा जो हमारी मद्वदेश की और खास करके मालवा के श्चेतर में उज्जेन इंदौर यह गयर का बड़ा आनंद लेते है अजर तो सब्द है बूलता अपने बनाने के लिए निकलने वाली एक टोली है जो सबको अपना बनाती है कि प्रतिक भी है विजो सो के प्रतिक है आज के बाद अलग अलग महुलों की समाजों की एक तरह से वाहिनिया चलती थी पराने समय में उस वाहिनियों के प्रतिक अपने अपने निसान लेकर निकलने की परमपरा है मेरी अपने और से पूरे प्रदेश वाश्यों को रंग पं प्रिब बड़ाई